प्राइण दोस्तो तो ज्यादा से ज्यादा लोग फ्यूचर स्टेडिंग के अंदर लेवरेज बहुत ज्यादा लेते हैं जैसे मैं बाइनन्स के बारे में बात करू तो बाइनन्स में जो माकस्मम लेवरेज मिलता है BTC USDT पेर वाला जो स्मार्ट कॉंट्रेक है उसके अंदर 125X तक आपको यहाँ पर लेवरेज मिलता है तो ज्यादा लोग पूरा पूरा लेवरेज लेके ट्रेड करते अब यहाँ पर यह होगा कि थोड़ा सा भी प्राइज घिलेगा पचास से सो डोलर इधर उधर होगा तो अपना फंड यह वो जीरो हो चाएगा क्योंकि काफी लोग का होबी होता है काफी लोग गेंबलिंग करते 50X का लेवरेज लेते है 100X का लेवरेज लेते है 125X का लेवरेज लेते है मेरे मुताबित यहाँ पर लेवरेज ज्यादा से ज्यादा बिटकोइन अगर है बिटकोइन तो 10X से उपर नहीं जाना चाहिए और यहाँ पर दूसरे ओल्ट कोइन Ethereum को भी मिला लो तो वहाँ पर 5X से उपर नहीं जाना चाहिए वरना रिस्क बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और तो भी आपको ज्यादा यहाँ पर लेवरेज लेके काम लेना है तो आपके लिए एक ट्रीक में सेर करूँगा वो ट्रीक की मदद से आपका जो लिक्विडेशन प्राइज यह वो दूर हो सकता है मतलब बहुत ज्यादा दूर आप लिक्विडेशन प्राइज को लेके जा सकते हो अब यहाँ पर पहले तो मैंने एक ट्रेड लिया है आपको दिखाने के लिए अगर आप डायरक्ली पूरा पूरा लेवरेज लेके जैसे कि 125 एक्स का लेवरेज लेके ट्रेड करते हो और सिधा सिधा आप ट्रेड कर देते हो तो लिक्विडेशन प्राइज क्या आएगा मैं आपर आपके सामने शेर करता हूँ कि कितना डिफरेंट आएगा कहां पर आपका जीरो होगा और हमारा एक सेटिंग है जैसी कि हम उसको एक ट्रीक बोल सकते है वो ट्रीक यूज करने के बाद हमारा लिक्विडेशन प्राइज क्या होता है मैं आप लोग के साथ सेर कर देता हूँ पहले हमने ट्रेड लिया है शोट का ट्रेड लिया है 125 एक्स का लेवरेश लिया है किसी को नहीं लेना है किसी को भी एक ट्रेड नहीं लेना है 125 एक्स का में सिखाने के लिए और दिखाने के लिए इसलिए मैंने only 18 डोलर डाला है यहाँ पर future solid में वरना मेरा भी जीर हो जाएगा तो यहाँ पर हमने शोट किया है फिलाल हमारा entry price जो था entry price था 16,402 डोलर अब यहाँ पर market price है 16,374 डोलर मतलब हमारी तरफ trade यहाँ पर आ रहा है इसलिए अच्छा है अगर उल्टा होता 16,400 पर आप trade लेते और 16,463 पर जाता तो क्या होता liquidation only 60 डोलर उपर जाता आप शोट करते और 60 डोलर उपर जाता तो अपना फंडे वो जीरो हो जाता इसलिए मैंने अठरा ही डाला है वरना मेरा भी जीरो हो जाएगा liquidation price को दूर ले जाना है और leverage हमे 125 एक्स का ही लेना है तो केसे हम करेंगे वो मैं आप लोग के साथ share करना चाहता वो आपको मैं सिखाऊंगा ध्यान से देख लो कि भाई जो liquidation price वगिरा है कितना दूरी है ध्यान से देख लो जैसे मैं आपको ध्यान से दिखाना चाहूंगा तो entry price 16,400 market price को नहीं देखना है फिलाल entry price है 16,400 अगर आपने short किया है 16,400 से और chart चला जाता 16,463 मतलब only 60 dollar उपर जाता तो अपना fund 0 हो जाता ये किसी को नहीं करना है ये बात याद रख लो अब हम trick का use करेंगे इसके लिए यहाँ पर हमें trade को करना होगा close तो हम trade को कर देते पेले close तो यहाँ से हम trade अपना confirm हो गया close अब हमारे पात जो fund है futures wallet में 20.31 dollar फिलाल डाला है सिखने के लिए क्योंकि ये risk की वाला अभी हम काम कर रहे है इसलिए अब यहाँ पर हम जाएंगे futures में आब यहाँ पर हमें leverage तो पूरा ही लेना है margin mode cross and isolated अब सभी को पता होगा कि cross से वो पूरा पूरा fund उठा लेता है जैसे कि आपके wallet में futures wallet में अभी हमने देखा न कि 20 dollar मेंने डाला है और मैं 10 dollar से trade करा है और मैंने cross margin रखा है तो दूसरा भी मेरा 10 से वो भी उठ सकता है वो cross में होता है isolated में क्या होता है isolated आप select करते हो तो अपने पास मान लो अभी 20 dollar है और मैं trade 10 dollar से कर रहा हूँ अगर मेरा price liquidate भी हो जाता है मतलब मेरा जो trade है वो liquidate हो जाता है तो मेरा 10 जाएगा और 10 बचेगा उसके लिए आपर लोग isolated use करते है बट cross margin में फाइदा है मैं बताता हूँ अभी आपको करना है cross देखो liquidation price दूर ले जाना है तो करना है cross चेशी यहाँ पर हमने कर लिया cross अब हमारे पास है 20 dollar 20 dollar में से only हम 5 dollar से ही trade करेंगे देखो 20 dollar में से यहाँ पर हम 5 dollar से trade करेंगे पेले तो cross select किया 125 X का leverage लिया और अब हम यहाँ पर 5 dollar से trade करेंगे यहाँ पर देखना 5 dollar ही आना चाहिए त्यान से 5 dollar देखो cost में देखना है कि मैंने 5 dollar लिया 20 का करना चाहता हूँ बट मैं 5 का कर रहा हूँ क्योंकि मैं liquidation price है उसको दूर ले जाना चाहता हूँ इसलिए अब यहाँ पर market price पर मैं trade है उसको place करूँगा trade को place करूँगा 5 dollar 20 रखना है 5 करना है जेन लोगों के पास 100 dollar है उसको 25 dollar से trade करना है जो बंदा यह चाहता है कि मैं 125 X का leverage लेके मैं 100 dollar डालता हूँ जिसको डालना चाहता ही है मतलब जो 100 dollar से trade करना ही चाहता है लोशी करना चाहता है उन लोगों को करना है 25 dollar 75 वहाँ पर रखना है cross करके यहाँ पर जे मैं 5 dollar रखता हूँ और market में short करता हूँ तो देखो यहाँ पर मैरा short success हो गया अब हम नीचे देखेंगे तो देखो liquidation price आप देख लो कि भाई मेरा entry price है 16,364 अब मेरा liquidation price की इतना दूर चला गया 16,774 dollar मतलब 400 dollar दूर चला गया वो कितना था only 60 dollar अब मैंने cross पे रखा है इसलिए और 5 dollar से ही किया है बाकी मेरा 15 बच्चा है देख ले ना बच्चा नहीं है लोस होगा तो पूरा हो जाएगा अब 20 dollar का लोस होना है तो जब price यहाँ पर 16,774 तक जाएगा तो पूरा fund मेरा है वो लोस हो जाएगा बट हमने क्या किया liquidation price को दूर लेगे liquidation price को काफी दूर लेगे और ज़्यादा हम दूर ले जाना चाथते है तो मैं देखो यहाँ पर लोस में इसको close कर देता हूँ लोस में इसको close कर देता हूँ त्यान रखना 400 dollar का फरकाया इसको मैं confirm करके close कर देता हूँ अगर आपके पास 100 dollar है उसको 20 ही करता हूँ देखो 20 dollar ही डालना है क्योंकि भाई यहाँ पर तो 125X में तो वही होगा पुरा पुरा लेगे करोगे तो क्या होगा 60 dollar इधर उधर हुआ तो fund गया बट आपके पास 100 है तो उनली 10 से 20 dollar लगाना है देखो 10 यह तो 20 लगाना है और यहाँ पर market price पर हम करेंगे इसको short अब यहाँ पर हमारा short होगी है open अब नीचे हम scroll करेंगे तो liquidation price कहां गया देखो हमारा entry price क्या है entry price है हमारा 16,375 देखो यह रहा entry price 16,371 dollar और हमारा जो liquidation price है वो चला गया 17,523 मतलब यह मान के चलो 1200 dollar 1200 dollar दूर चला गया अब हमने केसे किया वो आप लोगों ने देख लिया और कोई भी कर सकता है तो यहाँ पर जितना भी fund आप डाल रहे हो उनमें से only 10% fund डालना है आप सौझ रहे हो कि मुझे 100 dollar का trade करना है तो आपको 10 का ही करना है profit होगा चुकि इतना ज्यादा दूर चला देगा देखो यह से तो भी 0 पर 10 dollar मुझे मिल रहा है अब 100 dollar डालके जो लोगे सौझते ना कि मैं पूरा leverage लेकर trade करो तो यह technique का वो use कर सकता है और यहाँ पर भी risk है यहाँ पर भी आपको ऐसे लगाना होगा fund पूरा ही lose होगा देखो यह 1500 dollar अगर उपर गया 1200-1300 dollar अगर उपर गया तो मेरा fund lose है बट हमने क्या किया जो liquidation price है उसको काफी दूर लेगे आपके सामने है देखो मेरा कितना है 125X ही है अब आप अपने इसाब से कर सकते हो कि मेरा 100 dollar है उन में से मुझे 10 डालना है 20 डालना है 30 डालना है cross में cross पे रखके आप करोगे तो आपका liquidation price दूर चला देगा ज्यादा लालच मत करना पेसंस के साथ trade करना अगर आप 25X का भी leverage लेते हो उसके लिए भी a technique का प्यूज कर सकते हो cross में डालके तो भी stop loss लगा देना stop loss के साथ trade करना ताकि risk काम हो अब जो लोग gambling कर रहे उनके लिए ये लागो होता है ज्यादा क्योंकि ये जो करेंगे करते ये ना इसे थोड़ी ना है कि कोई भी 125X का यूज नहीं करेगा काफी मेरे पास screenshot आते है तो उन लोग को ये करना चाहिए बाकि आपको ये trick केसा लगा मुझे comment section के अंदर बिल्कुल बताए समझना मैंने केसे किया है मेरे पास 20 डॉलर था उनमें से मैंने एक बार 5 लिया 5 डॉलर डाला और मैंने cross पे रखा देखो 25% हिस्सा मैंने डाल दिया उतने से मेरा trade स्टार्ट हो गया तो भी 400 डॉलर दूर चलेगे समझ रहे हो अब पूरा डालोगे तो 60 डॉलर में क्या आप लोगे उतना तो कुछ भी हो सकता इधर उतर बट आप confirm हो कि market नीचे ही जाने वाला या market उपर ही जाने वाला है और आपका पूरा fund डालके 125x का ले लेते हो और थोड़ा सा भी डगमगाया तो अपना तो fund गया तो क्योंकि काफी बार ऐसा होता है कि 60 डॉलर उपर जाता है और liquidate करके तुरत नीचे आजाता है काफी बार आपने ऐसा देखा होगा तो इससे बचने ये ले एटेकनिक का आप यूज कर सकते हो और 10x का भी leverage लेके आप काफी liquidation price को दूर ले जा सकते हो 10x का भी leverage लेके और आप किसी भी token के अंदर ये कर सकते हो और फाइदा उन लोगों के लिए है क्योंकि काफी लोग मैंने बताया ना कि भाई liquidation price को hit करके तुरंत trade नीचे आ जाते जैसे हमने short किया और liquidation जो price था उसको touch करके नीचे आ गया तो liquidation price को ही दूर ले जाए तो थोड़ा profit काम होगा बट liquidate नहीं होगा मारा fund है वहाँ पर बहुच जाएगा एक टेकनिक वहाँ पर काम आएगा बाकि Binance का exchange आपके पास नहीं है तुम्हें link description box में provide कर रहा हूँ आपको मिल दाएगा वहाँ से आप at least download करे और इसको देखे स्पोर्ट ट्रेडिंग करने के लिए भी मुझे एक्चेंज ठीक लगता है क्योंकि volume अच्छा है और फीज भी आपको देखो discount मिलेगा यह link से आप करते हो तो link आपको description box में मिलेगा और वीडियो को शेयर कर देना इसी दो बहुत सारी टेकनिक है जीरो liquidation price वाला भी मेरे पास एक ट्रेखे में शेयर करूंगा फाइदा थोड़ा कम होगा वह पर profit कम होगा बट liquidate नहीं होगा जीरो आएगा जीरो एकदम से जीरो वो भी में आएगा अगर आप comment में बताते हो तो next मैं बहुत जल्द वो वीडियो लेके आओंगा मुझे comment करना पड़ेगा कि वो जीरो वाला लेके आओं मिलते एक नहीं वीडियो के साथ